Welcome to your own program दिशाएं। दोस्तों, हमारे जो पूर्व राष्ट्रपति थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब, उनका कहना था कि each of us has got the divine fire in us, the only thing is to give the wings to that fire. अर्थात हम में से सभी के पास दिव्य ज्योति है, आवश्यकता केवल उस दिव्य ज्योति को पंख देने की है। आप में भी बहुत सी प्रतिभाएं होंगी, आप में बहुत सारी क्वालिटीज़ होंगी, आप में बहुत सारी स्ट्रेंथ्स होंगी। उन स्ट्रेंथ्स को पहचानिए और आगे बढ़िए। अपनी स्ट्रेंथ्स को पहचानते हुए ये देखिए कि क्या आप एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज की तरफ जा सकते हैं या नहीं। जी हाँ, आपने ठीक समझा। आज हम इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं। हमारी जो राज्य स्तरीय प्रशासनिक सेवाएं हैं उनकी हम तैयारी कैसे करें और उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, क्या क्वेरीज हो सकती हैं, ये आज सब हम यहाँ पे देखेंगे। और हमारे साथ हमारे यहाँ पर स्टूडियो में मौजूद है हमारे subject experts mister deelip mahecha और दूसरे एक्सपर्ट के रूप में हैं श्री उपेंद्र शर्मा जी, जो 2016 RAS बैच के फिफ्थ रैंक होल्डर हैं। शर्मा जी और उपेंद्र जी, आप दोनों का यहाँ पर बहुत बहुत स्वागत है। और हमारे साथ ही हमारे यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स भी आए हुए हैं जो कि RAS एस्पायरेंट्स हैं, RAS की तैयारी कर रहे हैं, कुछ प्रीलिम्स दे चुके हैं और मेंस की तैयारी कर रहे हैं और कुछ मेंस के बाद फिर अपने इंटरव्यूज़ की भी तैयारी करेंगे। सो फ्रेंड्स, आइए आज हम अपने सब्जेक्ट एक्सपर्ट से ये जानते हैं कि RAS के लिए, RAS बनने के लिए हमें कौन-कौन सी आवश्यकताएं होती हैं, किस-किस चीज़ के लिए हमें स्ट्रेस देना चाहिए और कहाँ-कहाँ हमें चिंतन करना चाहिए। दिलीप जी, मैं सबसे पहले आपसे ही पूछना चाहूँगा, आप इतना टाइम हो गया RAS की, वहाँ पे बच्चों को आप कोच करते हैं, इसमें RAS के लिए जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज जो होती हैं उसमें क्वालिटीज़ जो होती है एक एडमिनिस्ट्रेटर के लिए, वो क्या-क्या ज़रूरी है?
सामान्यतया इसमें ये ऐसी धारणाएँ पहले चला करती थी कि आप एडमिनिस्ट्रेटिव अफसर जो है वही लोग बन सकते हैं जिनकी एकेडमिक जो बैकग्राउंड है वो बहुत अच्छा हो, जिनका फैमिली बैकग्राउंड बहुत अच्छा हो, और वो लोग ही कर सकते हैं, पहले ऐसा माना जाता था।
जी। हाँ जी।
लेकिन पिछले कुछ सालों से जो है ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो विद्यार्थी है, साधारण परिवारों से निकल के जो लोग हैं वो आगे आ रहे हैं, और अब वो सारे मिथक और धारणाएँ लगभग ख़त्म हो रही है, समाप्त हो रही है, और सामान्य स्टूडेंट, एक सामान्य विद्यार्थी भी RAS की तैयारी कर सकता है। RAS की तैयारी करने के लिए कुछ बेसिक्स आपके पास होने चाहिए, जैसे कि आपका सामान्य एकेडमिक रिकॉर्ड होना चाहिए, आपकी पृष्ठभूमि ज़्यादा अच्छी नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये इतना खर्चीला आप दूसरे कॉम्पिटिटिव।
जी। हाँ दिलीप जी, यहाँ पे मैं एक छोटा सा आपसे पूछने एक क्वेश्चन पुटअप करना चाहूँगा कि जैसा आपने कहा कि RAS में जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है उसमें कोई बहुत अच्छा एकेडमिक बैकग्राउंड होना बहुत ज़रूरी नहीं है। क्या ग्रेजुएशन जो इसकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है उसमें कोई ये निर्धारित किया हुआ है कि 55 या 50 से कम परसेंटेज वाले इसमें अपीयर नहीं हो सकते?
हाँ, सिर्फ एक नहीं, बाकी सारे कई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं जहाँ पे आपके ग्रेजुएशन में कितने मिनिमम परसेंटेज होने चाहिए, लेकिन RAS में ऐसा कुछ भी नहीं है।
जी।
आपको किसी पोस्ट ग्रेजुएशन की की ज़रूरत नहीं है, आपको स्पेसिफिक डिप्लोमा या ऐसे किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है।
जी।
एक सामान्य स्नातक जो विद्यार्थी है वो इसकी तैयारी कर सकता है।
हाँ जी। कौन-कौन सी क्वालिटीज़ आप देखते हैं स्टूडेंट में होनी चाहिए जो कि एक प्रशासनिक अधिकारी में आप देखना चाहेंगे?
देखिए, प्रशासनिक अधिकारी संवेदनशील होना चाहिए।
जी।
समाज की जो स्थितियां हैं, समाज में जो घटित हो रहा है डे टू डे लाइफ में, तो उनके प्रति आप संवेदनशील हो या नहीं, क्योंकि प्रशासनिक सेवाएं दूसरे कार्यों से अलग है।
जी।
आप जैसे किसी प्राइवेट जॉब का लें, एग्जांपल लें अपन, तो प्राइवेट जॉब में व्यक्ति जब काम करता है तो उसे लगता है कि वो कंपनी को प्रॉफिट पहुंचाने के लिए उसका मेन मकसद जो है वो होता है।
हाँ जी।
लेकिन एक प्रशासनिक अधिकारी जब बनता है तो आप सरकार की सेवा कर रहे हो और सरकार का उद्देश्य सरकार को प्रॉफिट पहुंचाना नहीं है। यहाँ आपका उद्देश्य होता है कि आप जनता को जो है इस चीज़ का लाभ पहुंचाएं। तो वो एक फीलिंग अलग ही होती है। तो समाज के साथ आपका जुड़ाव है या नहीं है, ये सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि कई लोग जो है प्रशासनिक सेवाएं पैसा कमाने का माध्यम नहीं है।
जी।
आपको अगर पैसा कमाना है तो आपको बिजनेस करना चाहिए, और अगर आपको कि भाई आपको समाज के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करना है, देश के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करना है, तो आप सिस्टम का हिस्सा बन के बेहतर तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
जी।
तो सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि उस जो भी विद्यार्थी प्रिपरेशन करें इसकी, तो वो ये देखें कि वो समाज के प्रति संवेदनशील हैं या नहीं है।
जी।
और उसके बाद दूसरी चीज़ें तो सामान्य सामान्य जैसे कि मैंने बताया कि एकेडमिक रिकॉर्ड सामान्य होना चाहिए।
जी।
हाँ, इसमें थोड़ा समय लगता है, मिनिमम दो साल इस प्रिपरेशन में लगते ही हैं, कई दफ़ा दो की जगह तीन या चार साल भी लग सकते हैं। तो विद्यार्थी के अंदर वो पेशेंस, धैर्य है या नहीं है।
जी।
आप ऐसा तो नहीं है कि आप फ्रिकल माइंडेड हो, आप अभी कुछ सोच रहे हो फिर कुछ सोच रहे हो। तो ये दूसरी चीज़। और पेशेंस के साथ एक चीज़ आत्मविश्वास, आपको ये हमेशा लगना चाहिए कि नहीं मैं कर सकता हूँ, क्योंकि इन बिटवीन रास्ते में उबड़ खाबड़ जो होते हैं, कई बार आपको कई दिक्कतें भी आती, बाधाएं आती, तो आत्मविश्वास अगर आपके पास है तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं।
जी। So friends, I can do it and I will do it. ये आत्मविश्वास अगर आप में है तो आप प्रशासनिक सेवाओं की तरफ अपने कदम बढ़ा सकते हैं। उपेंद्र जी, आप फिफ्थ पोजीशन होल्डर हैं 2016 बैच के। आपने कब से इसके लिए सोचा था कि मैं प्रशासनिक सेवाओं में जाऊं?
2015 के जुलाई अगस्त में जो है मैंने सोचा था, एक फ्रेंड ने कहा कि ऑलरेडी सर्विस में था मैं, तो उसने कहा कि नथिंग टू लूज़, आप तैयारी शुरू कीजिए।
जी।
और अक्टूबर 2015 में मैंने तैयारी शुरू की थी। अगस्त 16 में प्रीलिम्स दिया, मार्च 17 में मेंस दिया, सितंबर 17 में इंटरव्यू और अक्टूबर 17 में फाइनल रिजल्ट आ गया था इसका।
जी, आप अंदर अपने कौन सी ऐसी खूबी देखते हैं जिससे कि आप अपने आप को सोच सकते हैं कि एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर जो है उसमें आप सक्सेस लेंगे?
हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि समाज के व्यक्ति की जो व्यथाएं हैं, जो समस्याएं हैं, उन्हें मैं समझ सकता हूँ।
जी।
क्योंकि ग्रामीण परिवेश से हूँ, गांव का रहने वाला हूँ व्यक्ति हूँ, तो वहाँ के लोगों की जो मुख्य समस्याएं हैं उन्हें समझ कर जो भी सरकार की योजनाएं होंगी उनका प्रभावी क्रियान्वयन जो है उसका एक मैं हिस्सा बन सकूँगा।
हाँ जी। हाँ दिलीप जी, फिर हम वापस आपकी तरफ मुखातिब होंगे और आपसे पूछना चाहेंगे कि एलिजिबिलिटीज़ जो हैं, जो कि आपने बताई कि ग्रेजुएशन, उसके साथ साथ एज की भी एलिजिबिलिटी देखी जाती है, इसमें एज का क्या क्राइटेरिया रहता है?
इक्कीस वर्ष की आयु पूरी करते ही आप जो है वो इस एग्ज़ाम में अपीयर, ट्वेंटी वन ईयर जो है वो अपीयर हो सकते हैं और उसके बाद फोर्टी ईयर तक जो है वो आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं, चालीस साल की आयु तक।
मिनिमम 21 इयर्स होना चाहिए। जी।
और फिर अगर आप राजस्थान की गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं तो आपको और रिलैक्सेशन जो है वो मिल जाता है, पाँच साल आप पैंतालीस साल तक भी जो है एग्ज़ाम दे सकते हैं।
और अनुसूचित जाति जनजाति इनमें क्या रिलैक्सेशंस में मिलते हैं एज वाइज?
हाँ, इन इनमें इनमें भी वो फोर्टी परसेंट, फोर्टी ईयर तक वहीं उन्हीं के लिए है।
पाँच साल का जो इनको रिलैक्सेशन मिलता है वो S C, S T, O B C तीनों को मिलता है।
जी।
आ, दिलीप जी, मैं वापस फिर आपसे ये एक बार प्रश्न पूछना चाहूँगा कि जो प्रीलिम्स और मेंस जो एग्जाम्स हैं इसमें क्या-क्या पूछा जाता है?
जी। ये भी एक मिथ चलता रहता है मार्केट में कि प्रीलिम्स फैक्चुअल होता है और मेंस सब्जेक्टिव होता है, डिस्क्रिप्टिव होता है, तो दोनों की प्रिपरेशन अलग तरीके से होनी चाहिए।
जी।
जबकि आजकल जो है वो ऐसा है नहीं। आप देखोगे कि प्रीलिम्स के अंदर भी आपके ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जिनमें एनालिसिस होगा और आप उसको एनालिसिस समझ पाएंगे तो, क्योंकि किसी भी क्वेश्चन में कारण या परिणाम पूछेंगे तो चार कारण या परिणाम दे दिए तो उसमें से आपको कौन सा नहीं है, तो एनालिटिकल टाइप के सब्जेक्ट जो है प्रीलिम्स में भी आते हैं।
हाँ जी। जी।
और मुख्य परीक्षा RAS की जहाँ तक प्रश्न है तो यहाँ मुख्य परीक्षा में भी फैक्चुअल्स जो है वो पूछे जाते हैं।
जी।
आपके 15 वर्ड्स में जो है वो क्वेश्चन जो पूछा जाता है, 15 वर्ड्स में आपको आंसर देना होता है तो सीधा सीधा फैक्ट जो पूछते हैं और वही देना होता है। फिर 50 वर्ड्स में होता है उसमें भी फैक्ट होता है और बड़े से बड़ा जो क्वेश्चन होता है उसमें 100 वर्ड की लिमिट होती है, तो उसमें भी ज़्यादा एनालिसिस की संभावना आपके पास कम होती है, तो इसलिए वहाँ पे भी जो है वो फैक्चुअल। तो मैं ये कहूँगा कि एनालिटिकल और फैक्चुअल प्रीलिम्स में भी महत्वपूर्ण है और मेंस में भी महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इन दोनों की प्रिपरेशन को अलग करके नहीं दे सक, देख सकते।
उपेंद्र जी, आपने कब स्टार्ट की थी अपनी ये जो प्रीलिम्स की जो तैयारी है उसको कैसे स्टार्ट किया था?
हाँ, अक्टूबर 15 में जब तैयारी शुरू की थी मैंने, तो इनिशियली ऐसा था कि सिलेबस को देखा, सबसे पहले सिलेबस को समझा।
जी।
क्योंकि मुझे जो है वो सोशल स्टडीज़ का जो है basic polity, geography, history, economy, ये सारे सब्जेक्ट्स मेरे पहले से पढ़े हुए बिल्कुल भी नहीं थे। तो मैंने बेसिक जो डेटाज हैं उनको कलेक्ट करना शुरू किया, एनसीईआरटी बुक से तैयारी करनी शुरू की, जो भी नोट्स अवेलेबल थे मार्केट में पढ़ना शुरू किया और धीरे धीरे जो नोट्स को ग्रैस्प किया, पहले समझा, फाउंडेशन एक जो है खुद का बनाया और देखा कि पहले मैं इन चीज़ों को किस समय तक रिटेन कर सकता हूँ। बार बार रिवीजन को, रिवीजन पर ज़्यादा मैंने फोकस रखा, क्योंकि एक बार पढ़ता था बहुत जल्दी भूल जाया करता था, ज़्यादा समझ में भी नहीं आता था।
जी।
तो एक ही चीज़ को जो है वो एक फिक्स टाइम के बाद में बार बार पढ़ने लगा, तो कुछ समय बाद चीज़ें याद रहने लगी, रिटेन रहने लगी।
जी।
और जैसे ही मुझे लगा कि हाँ अब मेरी प्रीलिम्स की तैयारी अच्छी है, लगभग पाँच छः महीने बाद, तो फिर मैंने लिखना भी शुरू किया, नोट्स बनाना शुरू कर दिए, तो मेंस में भी उससे मुझे काफ़ी मदद मिली।
दिलीप जी और उपेंद्र जी, ये हाँ जी।
इसमें मैं एक बात और बताना चाहूँगा कि वैसे कई बार ऐसा होता है कि आपका प्रीलिम्स एग्ज़ाम होने के बाद में मेंस के लिए आपको ज़्यादा टाइम मिलता ही नहीं है, तो इसलिए अगर आपने प्रीलिम्स से पहले ही अगर मेंस की तैयारी भी साथ में कर ली है तो वो बहुत हेल्प मिलती है, हेल्पफुल।
जी। हेल्पफुल रहेगा। हमारे साथ कुछ श्रोता भी हमारे आए हुए हैं, हमारे स्टूडेंट्स यहाँ पर आए हुए मौजूद हैं, वो भी आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहेंगे। तो सबसे पहले मैं, मैं डॉली जो हैं उनसे कहूँगा कि वो अपना प्रश्न यहाँ पर रखें।
सर मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहूँगी कि सर बेस्ट एज कौन सी है प्रिपरेशन स्टार्ट करने के लिए? ग्रेजुएशन के बाद स्टार्ट करी जाए या ट्वेल्थ के बाद ही इसे स्टार्ट कर दिया जाए? बिकॉज़ इसका सिलेबस बहुत वाइड है और टाइम ज़्यादा लगता है, तो कब शुरू करनी चाहिए?
व्हेन टू स्टार्ट, बहुत बड़ा क्वेश्चन है ये।
हाँ, ये सामान्यतया आजकल जो है जैसे जैसे प्रशासनिक सेवाओं के प्रति अवेयरनेस बढ़ रही है तो स्टूडेंट्स से ज़्यादा ही अवेयरनेस पेरेंट्स में आ रही है और पेरेंट्स चाहते हैं कि उनके बच्चे जो हैं वो तैयारी करें।
जी।
और नॉर्मली हमारे पास इस तरह के कॉल्स आते हैं और वो चाहते हैं कि भाई बच्चे को जो है वो इलेवेंथ से ही प्रिपरेशन करवानी शुरू कर दे, ठीक है।
जी।
तो मेरा ये मानना है कि <clears throat> अगेन यहाँ हम थोड़ा इसको गलत समझते हैं। जो इलेवेंथ ट्वेल्थ में आपकी जो बुक्स हैं और जो स्टडी है वही चीज़ें अगर आप ढंग से कर लो तो वही पूछा जाता है एग्ज़ाम में RAS के अंदर।
जी।
और RAS के अंदर हम किसी को सजेस्ट करते हैं तो यही कहते हैं कि आप ट्वेल्थ तक की जो एनसीईआरटी है या राजस्थान बोर्ड की जो बुक्स हैं उनको आप अच्छे से वापस पढ़ो। और बाद में भी हम लोग भी यही पढ़ाते हैं। तो बच्चे को उस समय RAS पे फोकस करने की बजाय उस समय उसी स्टडी पे उसकी भी इम्पोर्टेंस को समझे कि वो इलेवेंथ कर रहा है, ट्वेल्थ कर रहा है, ये भी महत्वपूर्ण है। और फिर वो ग्रेजुएशन में जो पढ़ रहा है वो भी महत्वपूर्ण है और उसी में से आगे प्रिपरेशन कोई अलग नहीं है।
जी।
RAS का जो सिलेबस है वो जो हम ग्रेजुएशन तक पढ़ते आए हैं उससे डिफरेंट नहीं है, वही चीज़ें हैं।
जी।
तो इसलिए इसकी तैयारी जो है मेरा मानना है कि आप ग्रेजुएशन में आने के बाद जो है वो करें।
सो फ्रेंड्स, एक चीज़ और इसमें निकल करके आती है हमारे सामने कि आपको अपना बेस, अपना फाउंडेशन पहले बनाना होगा और बेस और फाउंडेशन बनाने के लिए सिक्स से और ट्वेल्थ तक की जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं, चाहे वो जनरल साइंस की हो, जनरल स्टडीज़ की हो, इनको आप थॉरो करें, उसको आप पूरी तरह से देखें, अच्छी तरह से रिवाइज करें और फिर उसके बाद आगे बढ़ें। उपेंद्र जी, आपने जो अपनी स्टार्ट की थी उसको किस तरह से स्टार्ट किया था? प्रीलिम्स के बाद आपने मेंस की जो पढ़ाई स्टार्ट की थी वो कैसे की थी?
हाँ, मेरी मेंस की तैयारी स्टार्ट तो प्रीलिम्स से पहले ही हो गई थी।
जी।
हाँ, मैंने अपने शॉर्ट नोट्स बना लिए थे being an English medium student, और प्रीलिम्स का जैसे ही एग्ज़ाम दिया था तो मुझे लगभग जो पिछले वर्ष की जो कट ऑफ वगैरह रही थी उसके अनुसार ऐसा था कि हाँ इजीली मैं पार कर जाऊँगा। पंद्रह दिन में ही जो है प्रीलिम्स का रिजल्ट आ गया। उसके बाद मैंने जो भी सब्जेक्ट्स प्रीलिम्स के और मेंस के कॉमन सब्जेक्ट्स हैं उनके नोट्स बनाना शुरू कर दिए अलग से शॉर्ट नोट्स, और ताकि उन्हें मैं आसानी से बाद में रिवाइज़ कर सकूं एग्ज़ाम के समय में।
हाँ जी।
और कुछ ऐसे स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं जो प्रीलिम्स में नहीं आते हैं RAS exam के और सिर्फ मेंस में ही आते हैं, उनको मैंने पहले थोड़ा कम पढ़ा था, बाद में उनके नोट्स उन पर थोड़ा ज़्यादा मैंने फोकस किया, क्योंकि उनको मैंने पहले ज़्यादा पढ़ा नहीं था, उनके नोट्स अलग से बनाए, उनका रिवीजन ज़्यादा किया, प्रीलिम्स के सब्जेक्ट्स का रिवीजन थोड़ा कम किया।
जी।
और टेस्ट सीरीज़ भी जो है मैंने ज्वाइन की और टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से भी जो है मैं लिखता रहा और प्रैक्टिस जो मेरी राइटिंग स्किल्स को इम्प्रूव करता रहा।
हाँ, thanks a lot. और अब हमारे साथ मिस्टर रेवत जो हैं वो जुड़े हैं। मिस्टर रेवत, आप क्या पूछना चाहते हैं?
सर, ग्रामीण परिवेश में पढ़ा हुआ विद्यार्थी जब RAS की तैयारी के लिए शहरी परिवेश में आता है तो उसे मैनेज कर पाना कितना सरल व कितना कठिन होता है, तो उसे सर सही डायरेक्शन की जरूरत रहती है, तो उसके लिए वो क्या करे ताकि वो अपनी तैयारी भी कर पाए।
दिलीप जी, हमने सबसे पहले यही स्टार्ट किया था कि गांव से जो बच्चा आता है वो उसके दिल में कहीं ना कहीं कुछ एक डर होता है कि क्या मैं इसको कर पाऊंगा या नहीं। इस डर को हम कैसे निकालें?
सर, वैसे तो हम ग्लोबलाइजेशन के दौर में जी रहे हैं और ग्लोबल विलेज का कंसेप्ट आ चुका है। इंटरनेट ने शहर और गांव के बीच के फासले को मेरे ख्याल से काफ़ी हद तक कम कर दिया है, इसलिए इतना ज़्यादा बड़ा ये भय है नहीं।
जी।
पर फिर भी ग्रामीण पृष्ठभूमि के जो विद्यार्थी आते हैं तो उन्हें लगता है कि भाई वहाँ जाके क्या, कैसे रहूँगा, रहने की व्यवस्था कैसे होगी, पढ़ाई कहाँ कोचिंग करूँ या नहीं करूँ, कैसे दोस्तों को का समूह बनाऊँ मैं जिससे कि मेरी सफलता सुनिश्चित हो सके। ये और स्पेशली इससे भी ज़्यादा गर्ल्स के जो पेरेंट्स होते हैं उनको काफ़ी डर रहता है कि हम गांव से हैं, बच्ची को शहर भेज रहे हैं, उसकी सिक्योरिटी का क्या होगा, कैसे होगा।
जी।
तो ये ऐसी खूब सारी चीज़ें हैं जो आशंकाएं रहती है, लेकिन सच ऐसा है नहीं। जो ही बच्चा आता है शहर में तो थोड़े दिन में उसे दिखता है कि जैसे कि गर्ल्स के लिए मैं जैसे स्पेशली मैं पेरेंट्स को ये बताना चाहूँगा कि आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, आप अपनी बच्चियों पे भरोसा करें और आप उन्हें भेज सकते हैं। और यहाँ जयपुर के अंदर पेइंग गेस्ट फैसिलिटीज़ जो है वो खूब बहुत अच्छी है।
और आपकी बच्ची जितनी घर में सुरक्षित है वो पीजी में रहती है वहाँ पे भी उतनी ही सुरक्षित है, क्योंकि वो भी रेस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ही अपने बच्चों की तरह ही रखते हैं।
उसमें तैयारी कैसे करें वो उसमें?
इसलिए वो एक तो रहने की ये है, और उसके बाद जो है वो जो ही यहाँ आते हैं तो सबसे पहले वो कैसे दोस्त बनाते हैं निर्भर इस पे करता है कि जैसी संगति होगी उसकी, तो वो कम से कम वहाँ आकर ऐसे पढ़ने वाले जो विद्यार्थी है उनसे वो संपर्क बनाए और उनके साथ रहे, घुले मिले, और उनसे जैसे भी कोऑर्डिनेशन से एक दूसरे से सीख के और वो कर सकता है।
जी। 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 उपेंद्र जी, अभी अब जब बात कर रहे थे तो उसमें आपने कहा था कि कोई ज़रूरी नहीं है कि किसी ने सोशल स्टडीज़ जो पढ़ी हुई हो, जनरल स्टडीज़ पढ़ी हुई हो, तभी वो उसको कर सकता है। क्या साइंस और कॉमर्स का विद्यार्थी जो है वो भी इसमें आगे आ सकता है?
बिल्कुल आ सकता है सर, इसमें बैकग्राउंड का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है।
जी।
अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ तक, मान लीजिए ट्वेल्थ तक साइंस ग्रेजुएट रहे हैं, आपने बीएससी किया है और उसके बाद में आप RAS के लिए तैयारी करते हैं, शुरू करते हैं, तो ऐसा नहीं है आपको पढ़ना है, आपको पढ़ना आना चाहिए, आपको मेहनत करनी आनी चाहिए। अगर आप में ललक है, जिजीविषा है, आप कर सकते हैं, आप ये सोचते हैं, आत्मविश्वास आपका अच्छा है, तो आप निश्चित तौर पर करेंगे। इसमें
सामान्यतः ये देखा जाता है कि कॉमर्स के जो बैकग्राउंड वाले बच्चे होते हैं उनको ये कहा जाता है कि शायद आपके लिए ये प्रशासनिक सेवाएं नहीं है। आप इस बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, मैं इससे बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ कि अगर इस समय आप सिलेबस देखेंगे RAS मेंस का, तो उसमें कॉमर्स का जितना डेटा है, जितना बैलेंस रखा गया है सिलेबस में, उतना ही साइंस का है।
जी। जी।
ऑडिटिंग, अकाउंटिंग और मैनेजमेंट का जो सब्जेक्ट है वो कॉमर्स का है टोटली, उसे साइंस के स्टूडेंट्स, आर्ट्स के स्टूडेंट्स भी पढ़ते हैं।
हम्म।
उन्होंने पहले उसके बारे में कभी सुना भी नहीं होता, बट स्टिल वो उसे सीखते हैं, ग्रेस्प करते हैं और उसमें अच्छा भी परफॉर्म करते हैं। तो कॉमर्स बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स भी अच्छा कर सकते हैं, बिल्कुल निश्चित तौर पर RAS RPS बन सकते हैं।
मिस्टर जितेंद्र, आप क्या पूछना चाह रहे हैं?
Sir, after the change of syllabus ये कंफ्यूजन आया है कि आप जो फैक्ट्स बेस्ड क्वेश्चन है, शॉर्ट्स में तो वो है कि बीस नंबर बीस वर्ड्स के अंदर फैक्चुअल चलेंगे क्वेश्चन, लेकिन जो लॉन्ग आंसर्स है जैसे हंड्रेड वर्ड्स या ऐसे हो गया, उसके अंदर जैसे आप क्वेश्चन को आंसर को डाइवर्सिटीफाइड करना चाह रहे हो या उसमें आप नवाचार कोई इनोवेशन खुद का लाना चाह रहे हो, तो जैसे वर्ड लिमिट्स आ गई इसमें, तो उस वर्ड लिमिट्स में अपन इतनी सारी डाइवर्सिटी को कैसे कंसाइज करके उसमें एक शॉर्ट में लिख सकें, क्योंकि वर्ड लिमिट्स एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इसका।
दिलीप जी, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो स्टार्टिंग में जो प्रीलिम्स जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होता है और फिर मेंस जो है उसमें सब्जेक्टिव होते हैं, जिसमें short answer, very short answers, lengthy answers और ऐसे टाइप आंसर्स हैं। तो जितेंद्र जी भी यही पूछना चाह रहे हैं कि उसमें कैसे उस सामंजस्यता रखी जाए जिससे कि कहीं कोई दिक्कत नहीं आए।
इसके लिए आपको एक तो रिटन प्रैक्टिस ज़्यादा करनी होगी, लिखने की प्रैक्टिस आपको जो है बहुत ज़्यादा करनी होगी। लिखने की प्रैक्टिस से आपकी आपकी भाषा पर कमांड बनेगी और फिर आप जो है वो एक बड़े लंबे सेंटेंस को बहुत छोटा कॉम्पैक्ट करने की आर्ट जो है वो केवल अभ्यास से आ सकती है।
जी।
ये कोई किसी को बता नहीं सकता कि भाई ये ऐसे। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि एक तो अभ्यास करें, ज़्यादा से ज़्यादा खूब लिखें और एवरेज रोज़ाना जो है आप कम से कम दो घंटे बैठ के जो है लिखें, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करें, पहली चीज़।
जी।
दूसरी चीज़, आप इफ़ेक्टिव जो शब्दावली है इसका जो है वो प्रयोग करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि भाई आपकी एक ही शब्द में बहुत सारी चीज़ें उसमें शामिल समाहित हो जाए। तीसरा मैं कहूँगा कि इसमें आजकल RAS में जो है इसमें भूमिका लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको, सीधा सीधा जो क्वेश्चन पूछा गया है टू द पॉइंट आपको आंसर शुरू करना है और शुरुआत में ही आपको अपना पूरा कंक्लूजन जो है वो उसमें निकाल के दे देना है, ताकि एग्जामिनर चेक करे तो शुरू में ही समझ जाए कि भाई हाँ इसे सही आंसर जो है वो आ रहा है।
सो फ्रेंड्स, वापस एक चीज़ और अच्छी यहाँ पर पता चली है कि शब्दों का चयन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। जितने भी शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं या very short type answer questions होते हैं, उसमें शब्द जो हैं वो बहुत अधिक भूमिका निभाते हैं। और उसके साथ साथ आपको ये भी देखना होगा कि जो लेंदी आंसर्स हैं, जिसके लिए ये कहा जाता था कि पहले अगर आप किसी भी क्वेश्चन को स्टार्ट विद कर रहे हैं तो पहले उसके एक पेज में उसकी भूमिका लिखें और फिर एक पेज में जाकर के उसका अंत करें और बीच में उसको प्रिसाइज कर दें। ऐसा नहीं है, अब आपको टू द पॉइंट आंसर ही अपना देना होगा। सर, एक और हमारे से हमारे जो श्रोता हैं वो जो मिस्टर कुलदीप जो हैं वो जुड़ना चाह रहे हैं।
सर RAS की तैयारी करते से सामाजिक परिवेश से कितना दूर रहें, कितना टाइम फैमिली को दें, कितना टाइम पढ़ाई को दें, क्योंकि एक लंबी प्रोसेस है तो पता नहीं चलता कि हाँ इतना टाइम इस चीज़ के लिए, इतना टाइम इस चीज़ के लिए।
देखिए
क्या ऐसा होता है ये कि आपकी फैमिली और आपके पढ़ाई के बीच में कहीं कोई दिक्कतें आ रही हैं?
हाँ सर, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं मानता कि अगर फैमिली आप तैयारी कर रहे हैं तो फैमिली बिल्कुल आपके सपोर्ट में है, परिवार आपका साथ दे रहा है, आप तैयारी कर पा रहे हैं।
जी,
फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है तो जितने भी प्रोग्राम्स हैं, यदि कोई ऐसा सेरेमनीज़ हैं जिनमें आप यदि नहीं जाएं तो भी जा, चल जाएगा, काम आसानी से हो जाएगा। बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आप जाएं ही जाएं वहाँ, तो आप ऐसे टास्क को थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं। उस समय को आप अपनी पढ़ाई के लिए यूज़ कर सकते हैं। बाकी ऐसा बिल्कुल भी नहीं कि घर से दूरी बहुत ज़रूरी है। ऑल्दो ऐसा कहा गया है कि एक गृह त्याग जो है वो एक अच्छे विद्यार्थी का गुण है। काग चेष्टा बको ध्यानम स्वान निंद्रा अल्पाहारी गृह त्यागम। तो गृह त्याग एक अच्छा गुण है अच्छे विद्यार्थी का, उसे आप अपना सकते हैं निश्चित तौर पर, वो आपकी सफलता बिल्कुल उस समय विशेष के लिए।
केवल उस पीरियड के लिए। जी
बाकी तो आप अपने घर वालों के साथ रहें रहें, आप अपनी सोशल लाइफ को भी एंजॉय करें, क्योंकि उनकी भी उनकी भी आपसे कुछ जो है वो आकांक्षाएं हैं, उन्हें आपको पूरा करना है।
जी।
आपकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उनका आप ही को जो है वो निर्वहन करना है। तो आप परिवार से दूर मैं नहीं कहूँगा, मैं सिर्फ ये कहूँगा कि उस समय विशेष में आप अपना ज़्यादा ध्यान सामाजिक दायित्वों की तरफ, जिम्मेदारियों की तरफ ना देकर आप अपना पढ़ाई पे ध्यान दें। जैसे ही आपके रिजल्ट, जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा, आपका सिलेक्शन हो जाता है, तो निश्चित तौर पर आप मानिए कि आपके परिवार से ज़्यादा खुश कोई भी नहीं होगा, वे लोग सबसे ज़्यादा खुश होंगे उस समय।
सो फ्रेंड्स, बैलेंसिंग जो है वो बहुत रिक्वायर्ड है। कोई ज़रूरी नहीं है कि हम चौबीसों घंटे पढ़ते रहें या हम बिल्कुल सोशल अपने जो कस्टम्स हैं, सोशल रिलेशंस जो हैं उनको बिल्कुल पूरी तरह से हटा दें। ऐसा कुछ रिक्वायर्ड नहीं है। We have to study smarter not harder.
हमारी जो साथ में है पूजा चौधरी, वो भी आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं।
सर मैं ये जानना चाहती हूँ कि जो हम लोग तैयारी करते हैं उसके अंदर ग्रुप डिस्कशन का कितना रोल है, किन चीज़ों को डिस्कस करना चाहिए और उसको कितना टाइम देना चाहिए, क्योंकि कई बार वो मैनेज नहीं हो पाता है, आप ज़्यादा डिस्कशन में लगते हो फिर टाइम भी मैनेज नहीं होता है और वो चीज़ें थोड़ी लाइन से हट जाती हैं, तो कितना टाइम दें और किन चीज़ों को डिस्कस करें?
जब आप पढ़ाई कर रहे होते हैं उस समय डिस्कशंस की बात है।
Yes sir, syllabus oriented.
Sir Dilip ji बताएं।
हाँ, ग्रुप डिस्कशन एक बहुत ही अच्छा तरीका है पढ़ाई करने का, लेकिन इसमें एक दिक्कत रहती है कि जो ही आप ग्रुप डिस्कशन बैठते तो हैं पढ़ने के लिए, स्टडी डिस्कस करने के लिए, लेकिन आपको पता नहीं चलता कि कब आप पॉलिटिक्स को डिस्कस करने लग जाते हैं, कब क्रिकेट को डिस्कस करने लग जाते हैं, कब मूवीज़ को डिस्कस करने लग जाते हैं, और जिस मेन ऑब्जेक्टिव के लिए आप बैठे थे डिस्कशन, और पता चलता है कि आपने ज़्यादातर टाइम जो है दूसरा, तो इसलिए ग्रुप डिस्कशन की सलाह मैं केवल उन विद्यार्थियों को दूंगा जो अपने ऊपर पूरी तरह से नियंत्रण रख सकते हैं, वो अपने गोल के प्रति पूरी तरह से कॉन्सेंट्रेट हैं और उनका ध्यान डाइवर्ट नहीं हो रहा है, तो आप जो है निश्चित रूप से ग्रुप डिस्कशन, क्योंकि पढ़ी हुई बात की बजाय चर्चा की हुई बात बहुत अच्छे न केवल याद रहती है लंबे समय तक, बल्कि वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाती है।
जी। जी। जी।
तो ग्रुप डिस्कशन एक बहुत ही अच्छा तरीका है स्टडी को आगे ले जाने का, और इससे आपको दूसरे जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं और वो चीज़ों को किस तरह से एक्सेप्ट कर रहे हैं, ग्रहण कर रहे हैं, आपको उनके व्यूज़ जो हैं वो भी पता चलते हैं।
आजकल स्टूडेंट्स के एक और दिमाग में वो बात आती है कि फ़ोन कॉन्फ्रेंसिंग या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो है उससे हम पढ़ाई अच्छी कर सकते हैं।
आ, मेरे ख्याल से ये थोड़ा आ, ऐसा प्रैक्टिकली मैंने कहीं देखा नहीं है कि जो सफल हुआ हो और अच्छे से स्टूडेंट पढ़ते हैं, मैं इसकी सलाह सलाह नहीं दूंगा।
जी। उपेंद्र जी, आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
हाँ सर, मैं बिल्कुल सर की इस बात से सहमत हूँ कि अगर आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और फ़ोन पर पढ़ाई की बात करते हैं तो ये इससे ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है विद्यार्थी को। इवन मैं तो यहाँ तक सजेस्ट करूँगा कि तैयारी के दिनों में एक विद्यार्थी को सोशल मीडिया से भी दूरी बनानी चाहिए। वो ऑनलाइन डेटा यूज़ कर सकता है पढ़ाई के लिए, पर फेसबुक, ट्विटर, हैंगआउट, इंस्टाग्राम ऐसे जो सोशल मीडिया है इनसे दूरी बनाए रखें, क्योंकि इनमें पढ़ाई के लिए आपको कुछ अच्छा नहीं मिल पाता है। आप आपने जैसे पढ़ लिया है उसके बाद जैसा सर ने बताया कि आप बैठकर अगर चार दोस्त अच्छे हैं, पूर्ण नियंत्रण अपने आप पर रखते हैं और अच्छा डेटा आपस में शेयर कर रहे हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स का, तो एक दूसरे को समझाने के लिए आप फ़ोन पर बात कर रहे हैं तो अच्छी बात है। नहीं अगर आप लीक से हटकर बात करेंगे तो वो सिर्फ टाइम वेस्टेज होगा।
और मैं इनकी
फ्रेंड्स, बात बिल्कुल सही है कि गैजेट्स जो कि हमारी हेल्प के लिए बने थे वो हमें रूल कर रहे हैं। That's very true. और ये देखा जा रहा है आजकल बहुत सारे पेरेंट्स इस बात को भी लेकर के आ रहे हैं कि उनके जो बच्चे हैं वो पढ़ाई करते समय अपना मोबाइल अपने पास रखते हैं और ये कहते हैं कि हम आपस में बात करके अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर लेंगे, लेकिन होता उल्टा है।
तो इसका आप ध्यान में रखें। और RAS की पढ़ाई है या जितनी भी इस तरह के जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की जो पढ़ाई है, उस समय अपने आप को नियंत्रित जितना रख सकेंगे उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप कुछ कहना चाह रहे थे दिलीप जी?
मैं क्या नाम है, उपेंद्र जी की जो बात है उसको आगे बढ़ाना चाहता हूँ। अभी दो दिन पहले यूपीएससी का रिजल्ट आया है और उसमें जो जयपुर से ही कनिष्क ने टॉप किया है।
जी हाँ।
तो मैंने उसका इंटरव्यू कहीं पढ़ा था, तो उसने यही बात कही थी कि उसने सोशल मीडिया से वो बिल्कुल ही जो है वो कट होके रहा था। तो ये वाकई सच है कि सोशल मीडिया इस समय स्टूडेंट्स की पढ़ाई में बहुत बड़ा बैरियर जो है वो बन रहा है।
जी। एक और पूजा हमारे साथ जुड़ना चाहती हैं। पूजा बताएं आप क्या पूछना चाह रहे हैं?
सर मेरा क्वेश्चन ये है कि ऑनलाइन स्टडी मटेरियल कितना यूज़फुल है? एक और इससे डिस्ट्रैक्शन भी होता है और दूसरी ओर ये हेल्पफुल भी होता है, तो इनके बीच में बेहतर समायोजन किस प्रकार किया जाए?
वेरी वेल, ऑनलाइन वाला।
देखिए, ऑनलाइन जो डेटा है वो हेल्पफुल है निश्चित तौर पर, पर पहले आप ये देख लें कि एग्ज़ाम का जो सिलेबस है, आप सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करें। ऑनलाइन डेटा स्टैटिक जो डेटा होता है, जो आप ऑलरेडी बुक्स में पढ़ रहे हैं, नोट्स में पढ़ रहे हैं, उसमें आपको ऑनलाइन डेटा बहुत ज़्यादा मददगार सिद्ध नहीं होगा। पर अगर आप करंट अफेयर्स की बात करते हैं तो उसमें ऑनलाइन डेटा काफ़ी हेल्पफुल रहता है। आप अगर कोई ऐसे टॉपिक को पढ़ रहे हैं जो करंट रिलेटेड है, करंट इश्यूज से रिलेटेड है, उसमें आप ऑनलाइन डेटा को रेफ़र कर सकते हैं। वहाँ से आप डेटा लें और उनके अपने नोट्स बना लें। ऐसा नहीं कि आप उस डेटा पर पूर्णतः निर्भर रहें, उसके नोट्स बना लें और जितना डिमांड है सब्जेक्ट की, जितना डिमांड है पेपर की, उतना नोट्स बनाकर उन नोट्स को आप रिवाइज़ कर सकते हैं।
दिलीप जी, मेंस में अगर हम आते हैं तो मेंस में चार आपने प्रश्न पत्र बताए, उनके मार्क्स कितने कितने होते हैं और टाइम में उसमें कितना दिया जाता है, और सिलेबस वाइज शॉर्ट में हम उसको डिस्कस करना चाहेंगे।
जी। इसमें मेंस में पहले प्रीलिम्स होता है। मैं प्रीलिम्स से बता दूं तो ज़्यादा ठीक रहेगा।
जी। हाँ जी।
पहले स्टेज में प्रीलिम्स होता है जिसमें 150 क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाते हैं और 200 मार्क्स का होता है ये, जिसमें सभी जो जनरल स्टडी के जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जाते हैं।
जी।
हिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, साइंस है, ज्योग्राफी है, और इसके साथ साथ इसमें मैथमेटिक्स और रीजनिंग के क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं।
जी।
प्रीलिम्स में मैथमेटिक्स और रीजनिंग केवल प्रीलिम्स में ही है, ये मेंस में नहीं, अब हटा दिया गया है, बीच में इसको रखा था मेंस में।
राजस्थान की जो जीके और जीएस है वो किसमें कितने कारगर रहती है?
और, और हाँ, राजस्थान को करीब 30 टू 40 परसेंट वेटेज जो है प्रीलिम्स में मिलता है।
जी।
आपके 150 में से आपके करीब 50 प्लस क्वेश्चंस जो है वो राजस्थान के भी आते हैं।
हाँ जी।
हाँ, तो ये, और इसमें आपको जो प्रीलिम्स क्लियर करना होता है तो इसकी जो कट ऑफ है वो बहुत कम रहती है। 150 में से अगर आपके 60 क्वेश्चंस भी सही है तो आपका प्रीलिम्स जो है वो क्लियर हो जाता है।
इसमें सब्जेक्ट की जो बुक्स हैं उनको छोड़ करके बाकी और कौन-कौन सी चीज़ों को एक विद्यार्थी को देखना चाहिए?
तो जी, प्रीलिम्स में जनरल स्टडी के लिए, सॉरी करंट अफेयर्स के लिए जो है स्टूडेंट को जो करंट मैगजीन्स हैं इनको फॉलो करना होता है।
जी।
अदरवाइज जो सब्जेक्ट्स हैं, बेसिक सब्जेक्ट्स हैं, उनको तो सब्जेक्ट जो, जो बुक्स हैं, टेक्स्ट बुक्स, उन्हीं से कंप्लीट करना होता है।
हाँ जी। करंट अफेयर्स के लिए आपको कांटेक्ट करना चाहिए।
हाँ हाँ जी।
उसके पश्चात जो मेंस में आता है
उसमें बाद फिर जब अपन मेंस पे आते हैं तो मेंस में फोर पेपर्स होते हैं, चार क्वेश्चन पेपर होते हैं, जिसमें एक जो फोर्थ पेपर है वो लैंग्वेजेस का होता है, हिंदी और इंग्लिश का, लास्ट फोर्थ पेपर।
जी। जी।
बाकी तीन पेपर जनरल स्टडी के होते हैं और चारों ही पेपर जो है two each question paper carry two hundred marks.
Okay.
तो हर एक क्वेश्चन पेपर 200 नंबर का होता है, तो टोटल ये 800 नंबर का एग्जाम होता है मुख्य परीक्षा।
जी।
और तो जिसमें पहला जो पेपर है उसमें हिस्ट्री है, आपके इकोनॉमिक्स है, सोशियोलॉजी है, ठीक है, और मैनेजमेंट का थोड़ा सा हिस्सा इसमें दिया गया है।
जी।
दूसरा अगर क्वेश्चन पेपर आप लें तो उसमें ज्योग्राफी है, जनरल साइंस है तथा एथिक्स है।
हम्म।
तो ये तीन महत्वपूर्ण है और तीनों में लगभग बराबर क्वेश्चन को जो है वो बांटे हुए हैं, सिक्सटी फाइव सेवेंटी मार्क्स का हर एक एक सब्जेक्ट जो है आता है।
हमारी एक स्टूडेंट की और क्वेरी है, उसको हम बात करते हैं, फिर वापस आपसे इसी पे कंटिन्यू करेंगे।
हाँ,
Mister Suresh Bishnoi.
Yes sir, मेरा ये क्वेश्चन है कि अभी मेंस में दो से ढाई महीने का टाइम बचा है, तो कौन कौन से सब्जेक्ट के शॉर्ट नोट्स बनाने चाहिए और मेंस में अच्छी स्कोरिंग के लिए किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना चाहिए या फिर अच्छी स्कोरिंग किन सब्जेक्ट को पढ़ के की जाए?
देखिए, जो जीएस पेपर 1 2 3 हैं ये थोड़ा डायनामिक डेटा भी रखते हैं। पेपर 4 जो है प्योरली स्टैटिक है, लैंग्वेज का पेपर है, हिंदी और इंग्लिश का। हिंदी और इंग्लिश में जो है वो, आ, ग्रामर को आप अच्छे से पढ़ लें, जितना ज़्यादा रिवीजन ग्रामर का कर सकें उतना ज़्यादा कर लें। आप जो है वो ऑलमोस्ट ऑल्टरनेट डेज पर एक ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे के लिए अच्छे कोटेशंस जो हैं आप कलेक्ट कर सकते हैं। पेपर 4 में आप टारगेट करें जितना मैक्सिमाइज कर सकें मार्क्स को उतना बेहतर रहता है। पेपर 1 2 3 में मैं बात करूंगा पेपर फर्स्ट के थर्ड यूनिट की और पेपर थर्ड के थर्ड यूनिट की, जहां 20-20 मार्क्स के तीन छोटे-छोटे यूनिट्स हैं। पेपर फर्स्ट का थर्ड यूनिट है उसमें 20 मार्क्स के तीन है 60 मार्क्स, और पेपर थर्ड के थर्ड यूनिट में 20 मार्क्स ईच के तीन यूनिट्स हैं 60 मार्क्स। ये 120 मार्क्स जो ये 120 मार्क्स जो हैं इनमें आप easily around eighty, seventy to eighty marks जो है वो स्कोर कर सकते हैं। इसके लिए आपको रिवीजन की ज़्यादा ज़रूरत होगी। और बड़े अगर मैं पोर्शन की बात करूँ तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, इनके आप शॉर्ट नोट्स बना लें। और शॉर्ट नोट्स आप ऐसे रखें कि आप सिर्फ बुलेट्स रखें, हेडलाइंस लिखें, उसके बारे में ज़्यादा डेटा ना रखें। आप जैसे ही 10-15 दिन गुजरते हैं एक बार उन नोट्स को देखें, शॉर्ट नोट्स को, और उन्हें रिवाइज करें, रिकॉल करें अपने मन में कि क्या-क्या इनसे रिलेटेड पॉइंट्स थे। आपको यदि ये लगता है कि कुछ पॉइंट्स आप भूल रहे हैं तो जो भी आपका सोर्स था जहाँ से आपने पहले कलेक्ट किया था उसे रेफर करें, फिर से उन चीज़ों को रिवाइज़ करें।
जो चीज़ आप भूल रहे थे उसे आप उन शॉर्ट्स पॉइंट्स में जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करने से आपको काफ़ी मदद मिलेगी। आप जितना ज़्यादा लिख सकते हैं क्वेश्चंस को डेली बेसिस पे, आप जो है वो ऐसा फिक्स कर लें कि टेन मार्क्स के दो क्वेश्चन, फाइव मार्क्स के जो है फाइव क्वेश्चन, टू मार्क्स के टेन क्वेश्चन, ऐसा आप रोज़ यदि लिखते हैं तो उससे भी काफ़ी आपको मदद मिलेगी।
उपेंद्र जी, क्या इस समय कोई नया टॉपिक जो आपने अभी तक टच नहीं किया था उसको लेना चाहिए या नहीं?
आ, मैं ऐसा मानता हूँ, मेरी नज़र में ऐसा है कि अगर कोई टॉपिक ऐसा था जिसको आपने बिल्कुल भी अभी तक नहीं छुआ है तो लगभग सेवेंटी फाइव डेज़, पिचहत्तर दिन अभी बचे हैं, तो आप एक बार उसको सतही तौर पर देख सकते हैं।
जी।
क्योंकि इस एग्ज़ाम में ऐसा होता है, ऐसा देखने को मिला है कि जो रिजल्ट्स बताते हैं कि अगर आपको जो आता है, जो अच्छा आता है, जिस सेक्शन में आप बहुत अच्छे हैं, आप उसको इस लेवल पर ले जाइए, उसकी तैयारी इतनी अच्छी कर लीजिए कि वहाँ आपको कोई बीट ना कर सके, आप वहाँ अपने मार्क्स बहुत अच्छे ला सकते हैं। जो सब्जेक्ट ऐसा आपने छुआ ही नहीं, अभी तक पढ़ा नहीं है, या आपको, आप मानते हैं कि ये आपको थोड़ा कम आता है, आप उसमें इतनी तैयारी कर लें कि आप एवरेज मार्क्स स्कोर कर सकें, मिनिमम मार्क्स तो ला सकें।
जी।
अगर आपने बिल्कुल ही छोड़ दिया है तो आप वहाँ अटैम्प्ट ही नहीं कर पाएंगे। तो सतही तौर पर आप उसे एक बार ज़रूर देख लें।
So friends, smart strategy is always required. आप जहां पर कमज़ोर पड़ रहे हैं उसको भी देखें, लेकिन जहां पर आप स्ट्रांग हैं उसको और स्ट्रेंथन करना भी आपके लिए सही रहेगा। उपेंद्र जी, एक चीज़ मैं और आपसे पूछना चाहूँगा यहाँ पर, आपने अपने वो पहले जब हम बात कर रहे थे तो उसमें रिवीजन का जिक्र किया था। रिवीजन कितनी बार होना चाहिए और कैसे होना चाहिए?
हाँ, ये हर स्टूडेंट का अपना पर्सपेक्टिव है कि उसे कितना याद रहता है, कितना वो रिटेन कर पा रहा है स्टूडेंट।
जी।
पर ऐसा मेरा मानना है कि कम से कम जो आ, सिलेबस है उसे आप तीन से चार बार एटलीस्ट इतना तो आप ज़रूर पढ़ लें, ये आपको काफ़ी मदद देगा।
जी।
इससे ज़्यादा आप पढ़ सकें अच्छी बात है, लेकिन इतना तो कम से कम आप ज़रूर करें।
और मॉक टेस्ट्स की कहाँ तक इसमें अहमियत है?
हाँ, मैं तो मानता हूँ कि टेस्ट सीरीज़ का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि राइटिंग स्किल, जैसा सर ने बताया कि राइटिंग स्किल जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है, सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि शुरुआत जो है किसी भी क्वेश्चन की शुरुआत जो है वो आपके आंसर के बारे में डिपिक्ट करती है कि आप क्या बताना चाह रहे हैं एग्जामिनर को।
जी।
तो टेस्ट सीरीज़ का काफ़ी महत्व है सर।
जी। आ, श्रुति, शुद्धि, आप क्या पूछना चाहें?
सर मेरा क्वेश्चन ये होगा कि प्रीलिम्स की प्रिपरेशन और मेंस की प्रिपरेशन साथ में करनी चाहिए कि अलग अलग, क्योंकि सर टाइम लिमिटेड होता है और सिलेबस ज़्यादा, तो टाइम मैनेज कैसे करें उस चीज़ के लिए हम?
इसका आंसर सर ऑलरेडी पहले भी दे चुके हैं वैसे कि प्रीलिम्स की तैयारी अलग से नहीं होती है और मेंस की ऐसी कोई स्पेसिफिक अलग तैयारी नहीं है। एक इंटीग्रेटेड फॉर्म में शुरुआत में जो आप डेटा पढ़ रहे होते हैं प्रीलिम्स में भी वही आता है और मेंस में भी वही आता है। इसका सर ने बहुत अच्छे से बताया था, अगर आपने ध्यान दिया तो, कि एनालिटिकल और जो फैक्चुअल डेटा है उन दोनों का एक इंटीग्रेटेड फॉर्म मेंस में काम आता है। एनालिटिकल और जो फैक्चुअल है वो दोनों प्रीलिम्स में भी काम आते हैं। डिफरेंस बीइंग कि प्रीलिम्स जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप है और जो मेंस है वो सब्जेक्टिव टाइप है, उसमें कोई ज़्यादा अलग से तैयारी नहीं होती है, दोनों का एक साथ तैयारी की जानी चाहिए।
क्या नेगेटिव मार्किंग भी इसमें रहती है?
जी, प्रीलिम्स में नेगेटिव मार्किंग रहती है कि आपके अगर एक क्वेश्चन गलत होता है तो वन थर्ड मार्क्स जो है वो कटते हैं आपकी।
वो कट जाता है। तो इसमें गैस जो है वो कहाँ तक कारगर होता है?
हाँ जी
क्योंकि चार जो ऑप्शंस हैं आपके पास उसमें कई बार ऐसा होता है कि हम ये जज नहीं कर पाते हैं कि दो में से कौन सा राइट है। तो गैस अगर करना हो कैंडिडेट को तो उसका क्या तरीका रहे?
सर, मैं वैसे यहाँ ये कहना चाहूँगा कि एक नेगेटिव मार्किंग को लेके स्टूडेंट्स में बहुत बड़ा हुआ होता है और स्टूडेंट बहुत डरा सहमा सा होता है, और इसलिए एग्ज़ाम हॉल में जब वो बैठा होता है तो उसके दिमाग में कौन सा क्वेश्चन करूँ, कौन सा क्वेश्चन आ रहा है, नहीं आ रहा है, इससे ज़्यादा उसके दिमाग में ये चीज़ हावी होती है कि उसके नेगेटिव हो गया तो गलत हो गया तो नेगेटिव, और इस डर की वजह से वो दो चार क्वेश्चन जो उससे आ रहे होते हैं वो भी गलत हो जाते हैं।
जी। तो क्या होगा?
तो मैं तो स्टूडेंट से यही कहना चाहूँगा कि आप नेगेटिव मार्किंग का होवा बिल्कुल नहीं लेके चलें। ठीक है, नेगेटिव मार्किंग होती है, लेकिन प्रोबेबिलिटी का नियम कहता है कि आप चार क्वेश्चन जो है वो करते हैं और उनमें से अगर एक सही हो जाता है तो आपको एक के तीन मार्क्स मिलेंगे और बाकी के वन थर्ड वन थर्ड कटेंगे, तो भी आप इक्वल रह जाते हैं।
जी। जी।
तो इसलिए नेगेटिव मार्किंग से इतना नुकसान होता नहीं है जितना स्टूडेंट खुद जो है वो नुकसान ले लेता है। और फिर दूसरी दफ़ा दूसरी बात यह है कि हमेशा चीज़ें एकदम से हमारे माइंड में क्लियर होती नहीं है। हमने छः महीने पहले कोई चीज़ पढ़ी है और वही क्वेश्चन पेपर में आ गई, अब वो एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन हमारी पैसिव मेमोरी हमें कहती है कि हाँ ये मैंने पढ़ रखा है और ये सही हो सकता है। अब स्टूडेंट अगर यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग का होवा लेके चलेगा तो वो उसको नहीं करेगा, लेकिन अगर उसे है कि नहीं मुझे लग रहा है कि मैंने ये पढ़ा है तो उसे वो क्वेश्चन कर लेना चाहिए।
जी।
और अगर उसे बिल्कुल ही नहीं पता है तो मैं कहूँगा कि विशुद्ध तुक्का जो है वो बिल्कुल नहीं लगाया जाना चाहिए। तो ये
तो प्रोबेबिलिटी को ध्यान में रखते हुए ये हम देख सकते हैं कि ये अगर संभावित आंसर हो सकता है, मोस्ट संभावित जिसको हम कह सकते हैं, वो अगर आंसर है तो ही आप उसको क्लिक करें, अन्यथा उसको छोड़ दें। उपेंद्र जी, वापस मैं आपसे एक चीज़ और पूछना चाहूँगा कि इस तैयारी के दौरान आपने अपने जो डाइट का जो कुछ ख्याल रखा होगा वो कैसा होना चाहिए, उसमें क्या-क्या इफ्स एंड बट्स या डूज एंड डोंट्स होने चाहिए?
हाँ sir, as a quotation says a healthy mind lies in healthy body.
Right,
अगर आपका शरीर सही है, आप अगर स्वस्थ हैं, तो निश्चित तौर पर उसका प्रभाव आपकी पढ़ाई में, आपकी तैयारी में भी देखने को मिलता है। डाइट कंट्रोल ऐसा नहीं कि आप कोई बैलेंस डाइट चार्ट को फॉलो करें, बट अपना खान पान का ध्यान आप रखें। आप जो है जंक फूड ज़्यादा ना खाएं, आप टाइम लिमिट जो है अपना ध्यान में रखें कि खाने का जो समय है उसे मील्स को स्किप ना करें, टाइमली जो अपना खाना खाएं, नींद पूरी लें। कई बार ऐसा भी होता है कि स्टूडेंट्स लेट नाइट स्टडी करते रहते हैं, लेट तक सोते नहीं हैं, फिर उन्हें जो है थोड़ा स्ट्रेस भी वो ले लेते हैं पढ़ाई को लेकर, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अपना टाइम जो है मील्स टाइमली लें, नींद पूरी लें, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है क्योंकि बहुत ईजी टास्क है, बस एक छोटा सा रिक्वायरमेंट है, that is all hard work. आप यदि मेहनत कर रहे हैं, कंसिस्टेंट हैं, डिसिप्लिन्ड हैं, तो निश्चित तौर पर सफलता आपके पास आएगी।
So fast and consistent wins the race, ये एक बात बहुत अच्छी उमेद जी ने कही है। और उसके साथ साथ ये भी बताया है कि आपको अपनी डाइट पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की आवश्यकता नहीं है। जंक फूड आप कंट्रोल ज़रूर कर लें, उनको नहीं लें, कार्बोहाइड्रेट्स आप कम लें, प्रोटीन्स थोड़ा सा कम कर लें, लेकिन विटामिन्स वगैरह जो हैं, जो कच्ची सब्जियां वगैरह जो हैं, उनको ज़रूर खाएं आप। दिलीप जी, जब स्टूडेंट एग्जामिनेशन हॉल में होता है तब उसकी स्थिति अलग होती है और कई बार ऐसा भी होता है कि प्रश्न का उत्तर जो है उनको पता है लेकिन फिर भी उस समय नहीं समझ में आता, उस समय क्या करना चाहिए?
नहीं, एग्ज़ाम हॉल में स्टूडेंट जब जाता है तो जाने से पहले उसको डर लगता है, लेकिन ज्यों ही वो एग्ज़ाम में वो आंसर राइटिंग शुरू करता है तो ये मैं सभी स्टूडेंट्स को कॉन्फिडेंस दिलाना चाहता हूँ कि आप जब भी एग्ज़ाम देने के लिए जाएं तो ये सोचें कि पहले जो आपको डर लगता है एग्ज़ाम हॉल में उतना आपको डर नहीं लगेगा, आप सब भूल जाएंगे और आपके सामने सिर्फ वो क्वेश्चन होगा और आपके आंसर, और आपको ऐसा एग्ज़ाम हॉल से पहले आपको लगेगा आपको कुछ नहीं आ रहा, आपका माइंड एकदम ब्लैंक हो चुका है, आप इतने साल से जो पढ़ रहे थे सब कुछ गायब हो चुका है, लेकिन आपको वापस आश्चर्य होगा जो ही आप आंसर लिखने बैठते हैं तब आपको अंदर से वो सारी बातें आएगी और आपको कई चीज़ें तो ऐसी आएगी जो आपको लगेगा कि ये तो मैंने इससे पहले कभी सोची नहीं थी।
जी। जी। जी।
और एग्ज़ाम हॉल का एग्ज़ाम का टाइम जैसे जैसे बढ़ता है और लास्ट में तो वो बुलेट ट्रेन बन जाता है स्टूडेंट, और लास्ट के पाँच मिनट के अंदर वो 200 वर्ड्स जो है वो लिख लेता है।
हम्म।
तो इसलिए ये एग्ज़ाम में जाने से पहले का एक वो है, डर है।
जी। क्या इसमें कुछ चयन की प्रक्रिया हो सकती है कि जो डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस हैं उसमें जो लेंदी आंसर्स हैं उनको पहले लिया जाए या शॉर्ट आंसर्स को लिए लिया जाए?
नहीं, जो आपको सबसे अच्छे आ रहे हैं वो सबसे पहले करें।
उपेंद्र जी, आपने क्या टेक्निक अपनाई थी?
हाँ, मैं सर की इस बात से सहमत हूँ कि जैसे आपको क्वेश्चन पेपर मिला है उसके जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं आप शुरू में वो ज़रूर पढ़ें, नर्वस फील ना करें। आप ये ना देखें कि दूसरा जो कैंडिडेट आपके रूम में बैठा है वो कितना तेज़ लिख रहा है, कैसा लिख रहा होगा, ऐसे कोई विचार ना आने दें। आप पर पूरा अपना क्वेश्चन पेपर देख लें, शुरुआत से लिखना शुरू करें ईजीली। जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है उसे छोड़ते जाएं, जो आ रहा है उसे अच्छे से लिखते जाएं। आपको इतना टाइम मिलेगा बाद में वापस कि जो क्वेश्चन आपने छोड़े थे उनमें यदि कोई क्वेश्चन आपको बिल्कुल भी नहीं आ रहा, आपने कभी सुना ही नहीं है उस बारे में, तो आप उसे छोड़ सकते हैं। किसी क्वेश्चन के बारे में यदि आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन है तो आप उसे उस एक्सटेंट तक अटैम्प्ट कर सकते हैं। कोई अगर आपको अच्छे से पूरा आ रहा है तो आप उसे पूरा अटैम्प्ट कर सकते हैं।
और
और आप अपना एक मैसेज जो है वो क्या देना चाहेंगे हमारे स्टूडेंट्स को?
टाइम मैनेजमेंट बहुत महत्वपूर्ण है एग्ज़ाम में, क्योंकि हमने देखा है बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है बाद में ये अफसोस करते हैं कि उनका पेपर छूट जाता है।
जी। जी।
तो इसलिए स्टूडेंट को शुरू से ही जो है ये ध्यान रखना होता है कि कितना टाइम गया है और कितना पेपर उसने कंप्लीट कर दिया है। तो आप लास्ट में स्पीड बढ़ाएं, इससे अच्छा है कि आप शुरू से ही जो है स्पीड बढ़ाएं और किसी भी कीमत पे आपका कोई क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। टाइम मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा मस्ट है।
मस्ट है। टाइम मैनेजमेंट के साथ साथ जब एक बच्चा जो है वो अपने प्रीलिम्स को क्वालिफाई करता है, मेंस की तरफ बढ़ता है और मेंस को क्वालिफाई करने की इच्छा लेकर के वो फिर इंटरव्यू की भी तैयारी करता है, इंटरव्यू के लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
हाँ, इंटरव्यू की तैयारी सर मैं आ, बताना चाहूँगा कि ऐसी कोई स्पेसिफिक अलग से कोई बहुत तैयारी नहीं होती है, क्योंकि प्रीलिम्स का डिफाइंड सिलेबस है, मेंस का डिफाइंड सिलेबस है, बट इंटरव्यू का पर्सनैलिटी टेस्ट का कोई डिफाइंड सिलेबस नहीं है।
जी। जी।
इसमें क्वेश्चंस काफ़ी रैंडम होते हैं, काफ़ी डाइवर्सिफाइड होते हैं। तो सबसे पहले तो हम अपना बैकग्राउंड जो है उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होते हों, आप जिस जगह के रहने वाले हैं उस जगह के बारे में, आप जैसा एजुकेशनल जो बैकग्राउंड है उससे रिलेटेड यदि कोई भी करंट अफेयर्स का डेटा है, कोई स्कीम्स हैं गवर्नमेंट की उनके बारे में, आपका फैमिली बैकग्राउंड है उससे आप अच्छे से तैयार करें। आप एक हॉबी जो जनरली पूछी जाती है वहाँ इंटरव्यू में, आप उसके बारे में अच्छे से तैयार कर सकते हैं। वो जनरली ऐसा है कि कई बार स्टूडेंट्स उसे लास्ट टाइम में तैयार करते हैं, तो जो भी आपकी हॉबी हो, जो आपका शौक, आप उसी से उसी को यदि प्रिपेयर करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
जी।
साथ ही साथ उस समय विशेष में जो करंट अफेयर्स का डेटा है उसे आप अच्छे से पढ़ें। सिलेबस में कई बार ऐसा पूछ लिया जाता है वहाँ इंटरव्यू के दौरान कि आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, जो भी आप एग्ज़ाम देकर आए हैं, पास करके आए हैं, उसमें आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा रहा था।
हम्म।
तो एक ऐसा कोई सब्जेक्ट जो आपका फेवरेट है और आप सिर्फ उसे वैसे ही ना बताएं कि ये मेरा फेवरेट है, क्योंकि उसमें से कई बार क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो जो आपका सब्जेक्ट फेवरेट हो उसके बारे में आप थोड़ा अच्छे से तैयारी करके जाएं। सिलेबस की एक आउटलाइन आप थोड़ा तैयार ज़रूर करके जाएं।
कम्युनिकेशन स्किल इसमें कहाँ तक कारगर होती है?
हाँ, कम्युनिकेशन स्किल मैं ये मानता हूँ कि सर आप जो समझा रहे हैं वो बोर्ड मेंबर्स को समझ में आनी चाहिए, वो ईजीली उसे समझ सकें, बस उतना पर्याप्त है। लैंग्वेज कोई हाँ, मस्ट नहीं है, कोई एक बैरियर नहीं है नॉलेज में वहाँ पर।
आ, दिलीप जी, अंत में आप अपने इस विद्यार्थियों को क्या कहना चाहेंगे दो शब्दों में?
मैं विद्यार्थियों को यही कहना चाहूँगा कि आप हमेशा आत्मविश्वास से भरे रहें और आप ये निश्चित रूप से मानें कि आपकी सफलता सुनिश्चित है। परिंदों को नहीं दी जाती तालीम उड़ानों की, वो खुद ही जान जाते हैं बुलंदी आसमान की।
बहुत बहुत धन्यवाद उपेंद्र जी और दिलीप जी आपका कि आप यहाँ पर हमारे स्टूडियो में पधारे और हमारे स्टूडेंट्स को आपने बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई और उनका मनोबल जो बढ़ाया। We are really thankful to you. So friends, आज का समय यहीं पर समाप्त होता है। अगले सप्ताह अगले उसमें प्रोग्राम में हम आपसे फिर एक नए संदेश के साथ और एक नए विषय के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।